दो अक्तूबर हम सब के लिए पवित्र और प्रेरक दिवस होता है कुछ जबापु के विशार और आदर्श आज पहले से कहीं ज़्यादा प्रासंगी है माहत्मा गांदी जी कहते थे कि उनका जीवन ही उनका संदेश है गांदी जी ने कभी अपने जीवन से प्रभाव पैदा करने का प्रयास नहीं किया लेकिन उनका जीवन ही प्रेरणा का कारण बन गए मात्मा गांदी जी ने सत्य, अहिंसा, सत्याग्र, स्वालमन के विचारों से देश को रास्ता दिखाया उच्चे बापू, स्वच्छता को सर्वोपरी मानते थे गांदी जी सहेद को सच्चा धन मानते थे और चांते थे कि देश का हर नागरीद स्वस्त हो गांदी जी वसुदय उप्टुम कम में विश्वात रनते वो का सपना आत्म निर्भर आत्म विश्वात से भरे भारत का था गांदी जी का संकल पथा एक ऐसा भारत जहां हर गावं साव लंबी हो गांदी जी समाज में खड़े आखडी व्यक्ति के लिए और फैसला लेने की बात करते गांदी जी के ये सिध्धान हमें मानवता की रक्षा करने के लिए मार दर्सक की तरह काम करते हैं मुझे विश्वात है कि गांदी जी का दिखाया ये रास्ता पहतर विश्व के निर्माण में बेरक्षिद्ध होगा मैं समझता हूँ कि जब तक मानवता के साथ गांदी जी के विचारों का ये प्रवा बना रहेगा तब तक गांदी जी की प्रेणा और पासंगिक्ता भी हमारे बीच बनी रहेगी